बिग बॉस OTT2 के विनर और यूट्यूबर एलविश यादफ को साप की जहर सप्लाइ करने के मामले में बीते रविवार यानी 17 मार्च को गिरफतार किया गया था एलविश यादफ को इस मामले में गिरफतारी के पास दिन बाद 22 मार्च को बेल मिल गई एलविश यादव को बेल मिलने के बाद उनके तमाम चौहने वाले अब खुश हैं और सोशल मीडिया पर खुशी का इजहार कर रहे हैं इसे बीच एलविश यादव की एक्स गर्फिन कीरती महरा की ट्वीट्स ने सबसे ज्यादा ध्यान कीचा एलविश यादव और कीरती महरा के रास्ते भले ही अलग हो गए लेकिन इस मुश्किल घड़ी में वो उनके साथ खड़ी रही अब जब एलविश यादव जेल से बाहर आए हैं कीरती महरा ने अपने ट्वीटर हैंडल पर एक ट्वीट में लिखा है कि बेल हो गई है एक अने ट्वीट में लिखा है कि सच्चाई की हमेशा जीत होती है जैश्वी राम जब एलविश यादव जेल में थे तब कीरती महरा उनके माता पिता के सपोर्ट में खड़ी रही कीरती महरा ने अपने एकस बॉइफिंड एलविश यादव को सपोर्ट किया है तो फैन्स उनकी तावीप कर रहे है